तीन हजार वर्ष पुराना है तीर्थो दै अतिश कारी गोल कोट जेन मंदर भारत ही नहीं विदेशों में भी आते हैं हजारू श्रदालू दर्शन करने दर्शन मात से ही दूर हो जाते हैं विकट से विकट रो शिप्पुरी जिले के सबसे बड़ी तहसील खनियाधाना से महेज 10 किलो मीचर की दूरी पर दस्तित है तीर्थो दै अतिश कारी गोला कोट जेन मंदर आपको बता दे कि खनियाधाना के गोला कोट जेन मंदर में 23 तीन्त करो की परतीमा है जेन धर्म के अनुसार अभी तक 24 तीन्त करों ने मौक्ष प्राप किया है 24 वे भगवान महावीर स्वामी 2578 वर्ष पूर मौक्ष गए इसलिए गोला कोट जेन मंदर 3000 वर्ष पूर आना है यसे में कहा जाता है कि यहाँ पर किसी जमाने में 300 कोई और 84 वावडियां होती थी और एक ही गोत्र के 700 परिवान निवास करते थे ऐसा भी कहा जाता है कि रोज पूजन और अभीशे करने में ऐसे कैंसर जैसे बड़े से बड़े रोख ठीक हो जाते जिससे भी जीते जाकते प्रणा मौजूद है अतिश कारी गोला कोच जेन मंदर मंगल के बीच और बीच एक 1500 फीट उच पहाड परस्तत है मंदर तक पहुँचने के लिए खनियादाना से 8 किलो मीटर दूर गूडर गाउन से 2 किलो मीटर अंदर जंगल में जाना पड़ता है पहाड पर जाने के लिए एक रास्ता सीडियों से होकर जाता है जिसकी सीडियां 350 के करीब है और दूसरा रास्ता पहाड को राउन करके अर्शी सी से बनाएगा इस रास्ते में भी मंदर तक पहुँच सकते हैं आतिष्ट कारे इसलिए भी कहा जाता है कि यहां पर 2008 में कुछ मूर्ती चोरों ने छेनी हतोडियों से प्रतिमाओं को काटा गया जैसे ही मूल लायंग भगवान आधिनाथ के प्रतिमा पर छेनिया रखी गई तो छेनिया अपने आप तूड़ गई और चारों के सरदार को आ माढ़ प्रतिष्टा महुत्सव में गलाकोटा के मूल नायक भगवान आधितनाथ के प्रतिमा को ले जाये गया और पांच दिनों चले कारेक्रम के बाद जैसे ही प्रतिमा को वापस गोलाकोट मंदिल आये गया तो प्रतिमा मंदिर में ही नहीं जा रही ती शेखड़ों उने प्रतीमा को नहीं ला पाए लोहे के गाटर भी टेड़े पड़ गए फिर जिनमय सागर महाराज जंगल वाले बाबा को इस घटरा की बारे में बता है तब जंगल वाले बाबा ने दो घंटे की साधना के बाद सिर्फ चार लोगों को बुला कर प्रतीमा को टवाया मानो फूल की तरह प्रतीमा उड़ गई और सिहासन पर विराजवान की गई तुरंद ही अपने आप दावों के द्वारा प्रतीमा का विशेक किया गया जो हजारों लोगों ने अपनी आँखों से देखा है यहां मुक्य आकर्शन का केंद्र पांच सितारा अतिती विश्राम गुड हैली पेट तितली आकर का बगीचा पंच सितारा भोजन शाला मुनियों की कुटिया कुटियों के पास बना जलाशा है और बगीचे के बीच बना स्विमिंग पुल और लाल फत्तरों से निर्मार दिन त्रिकाल जोबीज लाल मंदिर है तो अभी हम गोला कोट के मंदिर पे हैं जैन मंदिर तीर्थोदा जीसे कहा जाता है इसके बारे में कुछ आप जानकारियां दे आप को बता दें कि छेत्र्यें 3000 वर्स प्राचुन है आप जो जिस छेत्पर आय है कि तीठोदे धरमो recuerde अस्य ती छेत्र गोला कोट की पचराइग जहां पर आप बिराजवानी में गोलाकोट पड़ी है यह तीन हजार क्रशी बाड़े सिर्फ कला और है अन्य कि यहां का ज्यान बताया जब कल प्रक्ष खतम हुए और तीन हजार वर्स प्राचीन यह च्छित्र इसलिए है क्योंकि यहां पर प्रथम तितंकर रिश्वद देव से लेकि 23 वतितंकर पारशनान भगवान तक की प्रित्मा है 24 वतित और पांचों पहाड़े पर देखेंगे तो कहीं न कहीं आपको बाबडियां बगरा जिसमें आभी कुछ बाबडियां हम लोगों को देखने में नजर आती है हमारे यहां को गैस्थाउस भी बना हुआ है जो कि मात्रे 344 दनों में complete हुआ तो यहां कितनी दूर-दूर से य जो कि बामर कला से रहने वाले आश्टलिया में जॉब करते हैं कलाएंगे और अभिशेक बगरा करेंगे यहां बबन बबन इस्तानों से यात्री आते रहती और जिनेंद्भगवान की अस्षय को बिख्यात करते रहती हैं और ऐसी क्या खूबियां है इस मंदिर में और बा प्रित्माजी का परिकर्द उसमें अलग से एक तेज है और जिस तेज को देखकर कि हम लोग सांतिधारा बगड़ा करती हैं उसमें रोगों का पल में नवारण होता है ऐसे रोग हैं जो मात्र बाबा की सांतिधारा अभिशेक से ठीक हो जाती है तो ऐसे जिनेंद्भवान की गई थी और प्रित्माओ चोरी हुई थी यहां से उनके बारे में अभी तक यहां परुनी श्वंठार में में घटना घटित हुई थी जिसमें कुछ चोर आयते उसके पहले क्या था कि जैन समाज का ज्यादा बो नहीं था यहां पर जंगली एरिया था और लोग बाग कम नहीं आना हुपाता था यहां पर लोगों का तो